घायल तो यहाँ हर एक परिंदा है, लेकिन जो उठकर फिर से उड़ सके सिर्फ वही जिंदा है। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvr study में। उम्मीद है कि आप सभी ठीक ठाक होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम मस्त चल रही और ज़िंदगी भी ठीक ठाक ढर्रे पे चल रही। आपको मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं आपको एक वीडियो सीरीज दूंगा जिसका नाम है मैथ्स में दर्द की दवा, और वो दर्द की दवा आपके काम आने वाली है अगर आपने पहला पार्ट देख लिया है तब। आप लोगों ने बहुत सारा भर भर के प्यार दिया पहले पार्ट में, इसके लिए दिल से ढेर सारा thank you. 8400 लोगों ने देखा इन दो घंटे में। चलिए सेकंड पार्ट में आगे बढ़ते हैं। न उम्र की सीमा हो न जन्मों का हो बंधन, और जब प्यार करे कोई तो देखे सिर्फ वो मन। अच्छा, आपने वो गाने में सुना होगा फिल्मी, लेकिन वो फिल्मी चीज़ें आज यहाँ पर आपके लिए आई हैं कुछ इस तरीके से कि इसमें हमारी जो क्लास में इसमें कोई एज लिमिट नहीं है। मैक्सिमम एज लिमिट मैंने इसमें 110 साल इसलिए रखा है कि हमारे यहाँ इंडिया में अधिकतम कोई 110 साल तक जाता है, समझ रहे हो। तो कहते हैं कि सीखने की कोई उम्र नहीं होती है। अगर आप इस 110 उम्र के मतलब बीच में हो किसी में भी, तो आप हार ना मानना कि आपको गणित नहीं आती, ठीक है, बढ़िया। चलिए, तो ये फीडबैक है आप लोगों के दर्द हैं जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। बार बार बैक लग रही डीएलएड में, और भी चीज़ें मैं पढ़ नहीं सकता क्योंकि टाइम का अभाव है। बाकी चीज़ें आप इनको देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेके रखिए। हम टॉपिक पे चलते हैं। साथियों, हमारी एक ही कोशिश है कि आपको गणित आए। देखो, कोई बहुत मुश्किल नहीं गणित नहीं आती है, बस मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, समझ रहे हो। मन से हारना नहीं कभी, बस इतनी सी बात है। और जो आपको हम स्लाइड दिखा रहे हैं इसको प्यार से देखें और इसको समझें और पढ़ें अपने में, समझ रहे हो। हाँ, बहुत जरूरी है ये, मैं पढ़ के सब नहीं सुना सकता यहाँ पर। इसका प्रत्येक पाँच बजे सुबह वीडियो आ जाएगा डेली। दो चार मिनट टाइम दे दो, इतना घबराओ नहीं, थोड़ा वीडियो स्किप कर लो अगर आपको लग रहा है तो। बाकी ये जरूरी चीज़ें जो दिखा रहा हूँ इसमें, जैसा कि कल बताया था, एक आपको प्रतियोगी परीक्षा का क्वेश्चन पूछा जाएगा, मतलब एक प्रकार इनाम वाला सवाल, जिसमें आपको 500 से 5000 रुपये तक का सरप्राइज मिलेगा, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से है। पहले के 25 सही जवाब देने पर 500, फिर 50 में 2000 और 100 पे 5000 रुपये का सरप्राइज है। और 5000 यानी 100 प्रश्न जब होंगे उस समय सीरीज खत्म हो जाएगी, मतलब ये गणित कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि एक क्वेश्चन हर दिन होगा, ठीक है। अपने सवालों के सारे जवाब आप वीडियो में कमेंट करेंगे, कोई भी नंबर पर मैसेज या कॉल नहीं करेगा। इसकी खासियत है, इस सीरीज की ये खासियत है, ठीक है। आज पढ़ेंगे घटाना। देखो प्यार से देखोगे, अगर गणित नहीं आती हमारी पूरी जिम्मेदारी है, एकदम बहुत अच्छे समझ में आपको आएगा, ठीक है। चलो आओ, घटाना कैसे करेंगे। subtraction वन डिजिट पहले करेंगे, फिर टू डिजिट, थ्री डिजिट और उधार वाला घटाना, समझ रहे हो। ये ऐसे ही चलेगा। फिर जीरो वाला।
ये नहीं कि हम जल्दी जल्दी फट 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 गिर गिर पड़े, फट फट पड़े। भाई देखो सीखना है गणित यार, दस मिनट के अंदर हम आपको एक टॉपिक कंप्लीट कर देंगे। बस बातें समझ के चलना है, सिर्फ पढ़ने सब कुछ नहीं होता है, कैसे पढ़ना ये बहुत जरूरी है। इसको सभी कर लेंगे। रो मेथड पाँच में से तीन जाएगा दो, नहीं जानते हो तो बचपन वाला तरीका अपनाना, ऐसे तीन चार पांच लाइन खींच करके हमें तीन घटाना है, तीन लाइन काट दो भैया, दो बच रही बिना कटी हो गई खत्म। ये हमें पता है, ये अधिकांश लोगों को सबको आता है। कहेंगे क्या मजाक है भाई, मजाक इसलिए है कि जिससे आप समझो कि हम जीरो से शुरू किए हैं और चार पाँच दिन में आप देखोगे अच्छे खासे चल जाएंगे लाइन पे हम लोग। और जिनको बड़ा घबराहट हो रही है वो इनका जवाब बता दें, अपने दिल से पूछ लें कि हाँ हमें आता है। रुकना बस आधा मिनट। ये भी आपका बेसिक का सारे सवाल हैं, देखो जरा एक बार, सबको आते हैं ना ये, बहुत बेसिक है, कक्षा छः लेवल का सवाल है, कक्षा छः के ऊपर कुछ नहीं है, कक्षा पाँच छः का है। क्या आप इनमें सब जानते हो? अगर जानते हो तो बिना देखो इस वीडियो को, और नहीं जानते हो देख लो। चलो और टॉपिक पे चलते हैं। तो पॉइंट बाय पॉइंट सब कुछ होता है, विदाउट पॉइंट बाय पॉइंट ऐसे भाग दौड़ से कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो ये कौन सा है भैया? पहले हो गया वो, ये चीज़ें हो गई, इधर वाला हो गया, वो बचा है, ठीक है। आओ जल्दी जल्दी भाई, टाइम मत देखो, नहीं टाइम बहुत ज़्यादा हो रहा है। आठ में से तीन गया पाँच, और ये छः में से चार गया दो। ये दोनों होमवर्क है, आप लोग इसको खुद से कर लेंगे, है ना। बढ़िया। इसमें देखो, इसमें भाई समझने की कोशिश करो सभी लोग। तेईस में से चार घटाएंगे, बहुत आसान है। आप ये मान लो कि हम तेईस में से तीन घटा रहे हैं, तो बताओ तेईस में से अगर तीन घटाओगे बीस आएगा, सबको पता है। और अगर चार घटा रहे हो, एक ज़्यादा घटा रहे हो, मतलब वो नहीं आएगा। ऐसे लगाया करो, बाकी कोनो दिमाग नहीं लगाना। देखो ये में देखो, ये में ये मान लो उनतीस में से छः घटा रहे हैं, ठीक है। तो आप उनतीस मत देखो, आप ये देखो कि हम नौ में से छः घटा रहे हैं, तो नौ में से छः घटा रहे हैं तो तीन आ रहा है, और दो को आगे इसे उतार दो, बात खत्म। 99 से हमें नाइन घटाना है, हमें इस नाइन से नहीं मतलब, हमें इससे मतलब है। इसमें से नाइन घटा लो, कितना आएगा छः, और वो नाइन उतार दो। ऐसे इधर कर लो, है ना। नौ में से चार गया पाँच, इसके नीचे कुछ नहीं, यहाँ जीरो लगा दो, और दो में से जीरो घटाओगे दो आएगा, खत्म। ऐसे सब कर लेंगे ना, कोई डाउट ना किसी को, नो दिक्कत। चलो ये तो सब कर ही लेंगे, इसमें कुछ बड़ा नहीं है। मैं सामने से इसलिए हट जा रहा हूँ कि आपको दिखाई पड़े क्लियर, नहीं तो कहो चलो छोटा करके दिखा देता हूँ साइड में, लो चलो आओ इधर रो मेथड वाला करते हैं पहले। चलो इसमें भैया कैसे करते हैं, थोड़ा सा लफड़ा वाली बात हो जाती है, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है। तीन और ये देखो तीन और दो, ये कम और ज़्यादा है ना, हम क्या करेंगे लास्ट अंक पकड़ेंगे, ये लास्ट अंक। आप सोचो कि तीन में से हमें एक घटाना है, तो तीन में से एक घटाना मतलब दो, ठीक, क्लियर। आगे देखो फटाफट देखे रहो।
चार में से क्या घटाना है? तीन घटाना है, तो चार में से तीन गया एक। अब बाकी सात में से कुछ नहीं घटाना, उसके पास कुछ है ये नहीं है, तो ये सात ऐसे उतार दो। कुछ गड़बड़ तो नहीं बताया ना? सही? ऐसे इसको भी कर लेंगे, नहीं समझ में आएगा बताना मुझे, मैं बाद में बता दूंगा, क्योंकि मुझे ना आपको उस मुकाम पे पहुंचाना है जो काम की चीज़ें हैं, उसको बताना है। आओ, तीन में से एक गया दो, और चार में से तीन गया एक, सात। इसके नीचे कुछ नहीं था, ये चिन्ह गलत जगह लगा, यहाँ जीरो लगा के यहाँ चिन्ह लगना चाहिए, यहाँ जीरो लगा लो, कुछ नहीं है। ऐसे इसको भी घटा लेंगे, इसमें कुछ बड़ा थोड़ी है, बस मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि आप जीरो से सीख रहे हो। आज का इनाम वाला प्रश्न ये है, भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, वो किस राज्य में है, उस देश में, उस मतलब राज्य में कितनी जनसंख्या है, उस जिले में कितनी जनसंख्या है, ये सब आपको पता होना चाहिए, बताना, ठीक है। चलो इसको देखते हैं। देखो ये बालाजी का आदेश है, समझ रहे हो ना, हनुमान जी का, जिन्होंने मुझे वहां से उठा के यहाँ इतना ऊपर खड़ा किया है, आप सब देख रहे हो। तो आप लोग भी इसका पालन करेंगे और हम भी करेंगे। चलो अब क्या है, ये दो में से पांच डायरेक्ट घटेगा नहीं, तो क्या करते हैं, बगल से उधार लेंगे। भाई ये उधार वाला आ गया, बोरिंग वाला, बोरिंग क्या बोलते हैं उसको, छोड़ो जाने दो, अंग्रेजी मत पढ़ो। अब दो में से पांच तो घटेगा नहीं, तो हम इधर बगल वाले से उधार ले लेंगे, मतलब बगल वाले से, ये बारह हो जाएगा, बारह में से पांच गया तो सात, ठीक है। और ये चूंकि उधार दे दिया था तो एक कम हो गया, ये कम हो गया मतलब कितना बचा, ये छः। अब छः में से तीन गया तो तीन, है ना, कितना मजेदार बात, नो डाउट। ऐसे इसको भी कर लेंगे। देखो चार में से हमें नौ घटाना है, तो भाई साहब चार में से नौ तो घटेगा नहीं, इधर बगली से उधार ले लेंगे तो बन जाएगा चौदह, चौदह में से नौ गया पाँच, नौ पाँच चौदह, और ये उधार दे दिया था तो एक कम हो गया, बचा है सात, सात में से एक गया छः। ऐसे फटाफट उतारोगे और खटाखट लिखते चले जाओगे, है ना, कितना मजेदार। ऐसे इधर वाला भी कर लेंगे, इसमें कुछ बहुत बड़ा हाई फाई तो नहीं, काटने वाला कुछ तो नहीं ना, दौड़ रहा डफने, कितना आसान है ना। बस थोड़ा सा मैथ से मोहब्बत कर लो, और वो मोहब्बत ऐसी वाली होनी चाहिए कि रात के दो बजकर चौबीस मिनट पर भी मैं आपके सामने ऐसे बोल रहा हूँ जैसे आपको लग रहा है कि दिन का टाइम है, या मतलब बहुत मैं कंफर्टेबल लग रहा हूँ। तो ये होता जब किसी चीज़ में आपका मन लगता है, समझ रहे हो कि नहीं। अगर आपका आपके काम में मन नहीं लग रहा है, आप बोर हो जा रहे हो, तो आप गलत काम में लगे हो, समझ रहे हो। ऐसा काम में लगो ना कि टाइम का पता ना चले। जैसे देखो मेरा ट्वेंटी फोर आवर कब बीत जाता पता नहीं चलता है, मैं परेशान हूँ टाइम से, काम नहीं पूरा हो पाता सारा, समझ रहे हो। लेकिन लेकिन टाइम तो रुकता है नहीं, भागता रहता है। और जो मुझे जानने वाले हैं वो बहुत अच्छे जानते हैं। देखो इधर दो में से आठ घटेगा नहीं, बगल से उधार लेंगे, ये हो जाएगा बारह, बारह में से आठ गया तो चार, और इससे उधार लिया था चूंकि ये कम हो गया तो दो, दो में से एक गया एक। ऐसे इनको घटा के आप लोग मुझे बताना, ठीक है, कर लोगे, कोई दिक्कत ना। चलो हाँ ये मेन वाले हैं थोड़ा सा, इनको आओ कर देता हूं मैं, है तो बहुत आसान। चलो भाई तीन में से नौ नहीं घटेगा, इधर से उधार जाएगा, ये बनेगा तेरह, तेरह में से नौ गया चार, क्योंकि नाइन फोर कितना होता है, थर्टीन होता है। क्लियर? चलो अब ये चूंकि उधार दिया था इसको, देखो रात का बहुत टाइम हो चुका है, अगर कहीं छोटा मोटा आगे पीछे हो जाता तो बताना मुझे कमेंट करके, ठीक है। चलो ये तीन, तीन में से आठ घटेगा नहीं, इधर से उधार जाएगा तेरह, तेरह में से आठ गया पाँच, ठीक है। ये उधार दिया था बच्चा सात, सात में से तीन गया चार, अब इससे कोई मतलब नहीं था तो ये सीधा सीधा पूरा पूरा बचा है, है ना, किसी को कोई आपत्ति विपत्ति नहीं ना इसमें। चलो आओ एक नीचे वाला कर देता हूं, इधर वाला, चार में से छह तो घटेगा नहीं, बगल से उधार लेंगे चौदह बनेगा, चौदह में से छह गया भाई, फोर्टीन से छह जाएगा कितना आएगा, देखो फोर्टीन से सात जाता तो सात बचता, क्योंकि सात दूना चौदह होता है, और छह घट रहा है तो इसका मतलब आठ बचेगा, है ना। ये उधार दिया था मतलब ये आठ बचा है, आठ में से पाँच गया तीन, इसमें से उधार गया था, अब इसमें से तो कुछ नहीं हुआ था, पाँच में से तीन गया दो, और सात में से एक गया छः, है ना। कोई डाउट ना किसी को? बढ़िया, बस यही तो है गणित, यही तो है मज़ेदार चीज़ ना। बिल्कुल जीरो से सीखो ना जनाब, क्या ही प्रॉब्लम है आपको, क्या ही तकलीफ है। वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, आप लोग देखते नहीं हो तो सो इसलिए हम वीडियो बहुत बड़ा करेंगे नहीं। आज के लिए इतना ही। किसी को और कोई डाउट है, मन में कोई कुछ चल रहा है, कमेंट करिए, हम हर एक कमेंट का जवाब देंगे। इस सीरीज की जिसका नाम है मैथ्स में दर्द की दवाई ना, इसका सारा जवाब कमेंट का मैं खुद रिप्लाई करूंगा, हमारे कोई टीम के लोग नहीं करेंगे, ये मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं। आपके मन का जो भी दिल की बात है आप कमेंट करो और कमेंट जरूर करो। और हाँ, क्लास को लाइक शेयर करना आपकी जन्मसिद्ध जिम्मेदारी है, उसे ना भूलें, जिससे कि हम ऐसे आ पाएँ और पढ़ा पाएँ, इस सीरीज को आगे बढ़ा पाएँ। ठीक है, डन, थैंक यू.